हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम किसकी बात करने वाले हैं? आज हम अपने equation of motion की बात करने वाले हैं। Equation of motion में क्या पढ़ेंगे बेटा हम? इक्वेशंस की जितनी भी डेरिवेशन है सारी डेरिवेशन को कवर करेंगे। कौन कौन सी तीन इक्वेशंस पढ़ाई थी अगर मैंने आपको याद हो तो, v equals to u plus A T. दूसरी इक्वेशन कौन थी, कौन सी थी बेटा? S equals to U T plus half A T square. और थर्ड वीडियो, थर्ड आपकी कौन सी इक्वेशन थी? V square minus U square equals to two S. तो ये तीनों आपकी कैसे आई है, इन तीनों की हम डेरिवेशन करेंगे और बेटा इन तीनों में से एक तो आपके एग्जाम में जरूर पूछी जाएगी, ठीक है। तो चलिए हम इन तीनों की डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं। अब हम बात करने वाले हैं equation of motion की। देखिए आपको मैंने तीन equation of motion अभी तक आपको यहां पर मैंने पढ़ाई है। कौन कौन सी मैंने आपको equation of motion बताई थी, याद करो। First equation of motion क्या थी आपकी? V equals to u plus A T. दूसरी इक्वेशन आपने क्या पढ़ी थी मेरे से? S equals to U T plus half A T square. और तीसरी इक्वेशन आपको मैंने क्या पढ़ाई थी? V square minus U square equals to two A S. हाँ कि ना? ठीक है। और इन तीनों इक्वेशन ने क्या किया था, अपने को वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, डिस्टेंस और टाइम के बीच में रिलेशन प्रोवाइड किया था। अब आपसे क्या पूछा जाएगा, अब आपसे इन तीनों की डेरिवेशन पूछी जाएगी। और कोई भी डेरिवेशन जनरली आपसे सेकंड और थर्ड एग्जाम में ज्यादा डिटेल में पूछी जाती है, बट इन तीनों में से कोई भी आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। तीनों के अंदर मैं सिर्फ एक ही ग्राफ यूज करने वाला हूं। अगर आप उस ग्राफ को अच्छे से समझ गए तो आप हर चीजों को आराम से समझ जाएंगे। तो सर क्या चीज है, पहले आप ग्राफ को थोड़ा समझिएगा। यहां पर मैं किसका बीच में ग्राफ ले रहा हूं, वेलोसिटी और टाइम के बीच में ग्राफ ले रहा हूं। ये लिया मैंने टाइम और ये क्या लिया बेटा अपने ने वेलोसिटी, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने कहा कि भैया मेरी गाड़ी आपकी मान लीजिए यहां से मैंने इसके ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया, तो गाड़ी यहां से चलनी शुरू हुई और जैसे जैसे आपका टाइम बढ़ रहा है और वैसे वैसे आपकी वेलोसिटी भी इंक्रीज हो रही है। मतलब 10 बजे मैंने उसको ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया कि ये गाड़ी चल रही है, मैंने 10 बजे ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया तो 10 बजे यहाँ थी, 10 बजे, 10 बजे के बाद मैंने 10 मिनट बाद देखा, 10:10 पे देखा तो इस गाड़ी की स्पीड पहले 50 थी, फिर 60 हो गई, फिर 70 हो गई, फिर 80 हो गई। तो हर 10 मिनट के गैप पे इसकी स्पीड यूनिफॉर्म क्वांटिटी से आपकी इंक्रीज हो रही है। तो वेलोसिटी अगर आपकी आपके टाइम के रिस्पेक्ट में इंक्रीज हो रही है, वो भी यूनिफॉर्म मैनर में, तो इनका ग्राफ कैसा आता है, स्ट्रेट लाइन आता है।
समझ में आ गया? ठीक है। अगर अब आपको मैंने एक चीज और बताई थी, यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, इस अगर मैंने कह दिया कि मुझे आप यहाँ से डिस्टेंस निकाल के दें, तो आप क्या यूज करते हैं, एरिया अंडर दिस लाइन, मतलब इसका जो भी एरिया अंडर इसके ग्राफ के अंडर आएगा, इस लाइन के अंडर आएगा, उसको हम क्या बोल देंगे, आपका डिस्टेंस निकालने के लिए यूज करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, अच्छा आपने यहां से शुरू करा है ना, यहां से चीज शुरू करा है, तो इसको क्या बोलेंगे, यू। यू मतलब इनिशियल वेलोसिटी। यू क्या हो गया बेटा आपकी इनिशियल वेलोसिटी। फाइनल आपने कहां तक ऑब्जर्व करा, इस पॉइंट तक ऑब्जर्व करा। इस पॉइंट को अगर आप थोड़ा आगे यहां पे लेके आएंगे तो ये वाला पॉइंट यहां पे क्या कहला जाएगा, वी। वी को हम क्या बोलेंगे बेटा यहां पर, फाइनल वेलोसिटी बोलेंगे। बताओ क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, टाइम यहां पे क्या रहेगा अपना, टाइम तो यहां पर अपना जीरो ही है। समझ में आ गया। अगर मैंने कहा कि आप यहां पे फाइंड आउट करें तो यहां पे आपका क्या हो जाएगा, आप यहां पे एक नीचे ऐसी लाइन डालेंगे, ठीक है, और यहां पे आप इस एरिया अंडर नीचे अंडर ग्राफ को फॉलो कर सकते हैं। अगर मैं यहां पर सामने ले गया, अगर इसी चीज को अगर मैंने ऐसे सामने ले गया, तो यहां से यहां तक क्या है, जीरो से यहां तक ये चीज क्या है आपकी, यू है कि नहीं है बताओ। जीरो से यहां तक ये चीज यू है कि नहीं है? हाँ जी सर है। अगर ये चीज यू है तो ये चीज भी क्या कहलाएगी बेटा आपकी, यू ही कहलाएगी। जीरो से आप किसी पॉइंट पे पहुंचे हैं तो उस पॉइंट तक आपकी इनिशियल वेलोसिटी है, तो ये वाली चीज आपकी यही कहलाएगी। ठीक है, चलिए अब दूसरी चीज ध्यान से देखिएगा, इसको मैं थोड़ा सा रब कर देता हूं, ये आपको समझ में आ ही गया होगा। ठीक है, थोड़ा सा रब कर देता है इसको। चलिए, तो यहां तक आपकी क्या थी, ये आपकी पूरी यू थी, और ये क्या था आपका वी था। तो v कहां तक पहुंचा है, जीरो से यहां तक पहुंचा होगा, तो आपकी यहां से लेके ये चीज, ये क्या कहलाएगी बेटा आपकी v। v मतलब फाइनल वेलोसिटी। गाड़ी जीरो से चलना शुरू हुई, जीरो से 50 किलोमीटर पे हमने उसको ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया, तो 50 क्या हो गई उसकी, जीरो से 50 के बीच में उसकी इनिशियल स्पीड हो गई, 50 क्या हो गई इनिशियल स्पीड या वेलोसिटी हो गई। और फाइनल हमने उसको देखा कि भैया वो 150 तक गया, तो जीरो से लेके 150 तक गया, यानी 150 क्या हो गई उसकी फाइनल वेलोसिटी हो गई। और अगर चेंज निकालना हो तो चेंज कैसे करेंगे, v माइनस you करके निकाल लेंगे। अगर ये चीज पूरी v है तो ये भी चीज क्या हो जाएगी बेटा, पूरी अपनी v हो जाएगी। समझ में आ गया। अब हम बस इसी ग्राफ को यूज करेंगे, टाइम और वेलोसिटी वाले ग्राफ को इसको यूज करेंगे, और यहां पे हम अपने तीनों डेरिवेशन को सॉल्व करेंगे।
अब अपने को क्या करना है, अपने को इस एरिया का निकालना है, एरिया अंडर द ग्राफ यहाँ पे अपने को निकालना है। अगर आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी तो चलिए हम आगे चलते हैं अपनी फर्स्ट इक्वेशन की तरफ। तो अगर आप यहाँ पर इस ग्राफ को देख सकते हैं आराम से, तो ग्राफ यही है जो मैंने आपको पीछे बताया था। ध्यान से देखिएगा, ये क्या है आपका पॉइंट, यहाँ पे नेमिंग कर रखी है, इस पॉइंट को हमने मान लिया यहाँ पर ओ मान लिया, ये आपका सी है, ठीक है, और ये आपकी नेमिंग है। नेमिंग आपकी वेरी भी कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। वेलोसिटी वर्सेस टाइम का आपने यहाँ पर ग्राफ बनाया है, यहां से लेके यहां तक ये वाली चीज आपकी क्या कहलाएगी बताओ, ये वाली चीज यहां तक क्या कहलाएगी, यू कहलाएगी, इनिशियल वेलोसिटी, और यही आपकी सामने भी आ जाएगी, दैट इज दिस पॉइंट, ठीक है। चलिए उसके बाद यहां से जीरो से लेके ई तक का क्या पॉइंट कहलाएगा आपका, ये पूरा यहां पे क्या कहलाएगा आपका, v कहलाएगा, और इसी चीज को आप यहां पर भी आगे लिख सकते हैं, ठीक है। अब अपने को क्या करना है, अपने को डेरिवेशंस करनी है तीनों इक्वेशन के, और नीचे आपका टाइम है, टाइम को आप क्या बोल सकते हो, ये आप मान लीजिए यहाँ पर अगर आप टाइम टी वन है और टी वन क्या है, जीरो के इक्वल है क्योंकि यहाँ पे ओरिजिन है, और इस वाले पॉइंट को आप क्या बोल सकते हो, टी टू। तो अगर इनके बीच में अपने को टाइम निकालना है तो क्या बोले, T two minus T one, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि सर हम इस ग्राफ को, वेलोसिटी और टाइम के ग्राफ को यूज करके डिस्टेंस भी निकाल सकते हैं और यहां पर हम एक्सेलरेशन भी निकाल सकते हैं। सर कैसे एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं, आपको मैंने एक्सेलरेशन का फॉर्मूला बताया था, क्या होता है, change in velocity, change in velocity upon total time taken, यही होता है ना आपका, यही चीज मैंने आपको यहां पर बताई थी, ठीक है। तो जरा सा इसको थोड़ा सा हटा देते हैं और उसके बाद इसकी डेरिवेशन शुरू करते हैं हम ना, ठीक है। चलो इसको थोड़ा सा दूर कर देते हैं, ठीक है। इस ग्राफ को थोड़ा सा यहाँ कर देते हैं, थोड़ा एक ग्राफ आपका यहाँ पर आ जाए जिससे आप आराम से चीजें समझ पाए, ठीक है। चलिए तो वो चीज़ एक बार दोबारा मार्क कर लेते हैं। ये चीज़ क्या थी अपनी, u, जल्दी जल्दी कर रहे हैं, ये वाली चीज़ क्या थी, v थी, और ये क्या था आपका t2, और इस टाइम को t1 जो आपके जीरो के इक्वल है ही, ठीक है। अब मुझे इस ग्राफ से क्या निकालनी है, अपनी एक्सेलरेशन निकालनी है। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता था, अभी आप लोगों ने पढ़ा था, change in velocity upon time. अब चेंज वेलोसिटी में कितना आया, फाइनल वेलोसिटी क्या है ये, इनिशियल वेलोसिटी क्या है u, तो v माइनस you आपका चेंज होगा कि नहीं होगा। तो यहां पर एक्सेलरेशन में ऊपर क्या लिख दिया हमने, चेंज इन वेलोसिटी लिख दिया। इसके नीचे क्या लिखा जाता है, टाइम टेकन, टाइम में कितना चेंज आया, फाइनल टाइम कितना है टी2, इनिशियल टाइम कितना है टी1, तो टाइम में चेंज कितना हो गया T two minus T one. अब टी वन अपने को पता है, टी वन क्या है अपना, जीरो है, टी वन क्या है अपना, जीरो है, तो इसको तो हम लिखते ही नहीं है। और इस टी टू को हम जरा यहाँ पे क्या कंसिडर कर लेते हैं, टी टू को हम मान लेते हैं कि भैया टी टू नहीं है, ये आपका टी ही है, क्योंकि जीरो ही है आपका, ठीक है। यहां से लेके जो यहां तक का टाइम लगा है इसको हमने क्या मान लिया, इसको टी मान लिया। तो यहां टी टू को हटा के हम क्या लिख देते हैं, सीधा टी लिख देते हैं। तो अपने पास क्या आ गया, acceleration is equals to V minus U upon T, ठीक है। टाइम को आपने यहां ले गए तो क्या आ गया, v minus U equals to eighty, और यहां पे अगर हम इसको इधर ले गए तो v equals to U plus eighty. तो ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन इसी ग्राफ से ड्राइव हो गई। इसके ऊपर जो थ्योरी लिखनी है आप वो थ्योरी लिख लीजिएगा कि we know the acceleration is equals to change in velocity upon time and here the final acceleration, acceleration equals to change in velocity upon time. दूसरी चीज, here the final velocity is v and initial velocity is u and the time taken between them is t, और ऐसे करके आप सॉल्व कर लीजिएगा। तो अगर आप आगे चलें तो आप यहां पर देखिएगा, मैंने यही चीज को, इसी चीज को यहां पर लिखा हुआ है, देखिएगा। चलिए, तो क्या लिखा है, acceleration of moving object is v two minus v one, final final minus initial होता है, अपॉन टी वन टी टू, यही है ना, final minus initial upon T two minus T one, ठीक है। यहां पे आपने इसको क्या किया, इस we to को क्या कंसिडर किया, we to को सर हमने v माना है फाइनल वेलोसिटी को, और इनिशियल वेलोसिटी को आपने क्या माना है, u माना है। तो ये चीज किसके इक्वल हो जाएगी, यहां देखिएगा acceleration equals to v minus u और T two minus T one, T two को हमने क्या माना, टी माना, ठीक है, और टी वन तो अपना जीरो है ही क्योंकि ओरिजिन पे है। तो क्या आ गया, a equals to v minus u upon T, ये चीज आ गई, और इसके अंदर आपका u इस साइड आ गया तो v equals to u plus a t आ गई, हैंस प्रूफ्ड। बताओ क्लियर है कि नहीं? तो आपने फर्स्ट इक्वेशन को बड़ा इजीली प्रूफ कर दिया, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अपनी सेकंड इक्वेशन पे। चलिए सेकंड इक्वेशन में बेटा हम यही चीज को यूज करेंगे, सेकंड इक्वेशन में भी हम इसी ग्राफ को यूज करने वाले हैं, ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट करने वाले हैं। सेकंड इक्वेशन ही आपसे काफी ज्यादा एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है, तो इसको जरा ध्यान से समझिएगा, एक सेकेंड। चलिए इसको यहां रख देते हैं, इसको समझना, इसको ना अगर आपने इसको समझ लिया तो आपने सारी चीजें समझ ली। चलिए अब अपने को क्या करना है, अपने को डिस्टेंस की बात करनी है ना, तो डिस्टेंस अपने को निकालना है। डिस्टेंस कैसे निकाला था अगर आपको याद हो, एरिया अंडर द ग्राफ, इसके नीचे जो ये एरिया आ रहा है इसको निकाला था अपने ने, ठीक है। चलिए तो यहां पे अगर हम पहले अपना मार्क कर लेते हैं, यहां से यहां तक का डिस्टेंस क्या है सर, ये अपना u है, ठीक है। और यहां से यहां तक का अपना, यहां से यहां तक का ये क्या है बेटा आपका v है, ठीक है। और ये चीज जो आपकी आई, ये चीज क्या है बेटा आपकी t है, ठीक है। और यहां पे इसी चीज को अगर आप यहां लिखना चाहें तो ये चीज सर हमारी क्या है, u है, और ये चीज अपनी क्या है यहां से यहां तक v है। इसमें कोई डाउट नहीं। अब अपने को किसकी बात करनी है बेटा, यहां डिस्टेंस की बात करनी है। और डिस्टेंस कैसे निकलेगा, इस ग्राफ के अंडर का एरिया है ना। तो यहां पे आप जरा ध्यान से देखें तो इस ग्राफ के अंडर में ये सारी चीज आ रही है, ये सारी चीज आपकी यहां पर आ रही है। अगर आपको थोड़ा सा और ध्यान से यहां पर देखने की कोशिश करेंगे तो यहां पे आपको दो चीजें यहां पर दिख रही हैं। क्या क्या सर, देखिएगा। एक आपको यहां पर, जिसको मैं ऐसे कर रहा हूं, क्या आपको ट्रायंगल दिख रहा है यहां पर, जिसको मैंने मार्क करा ये वाला, और क्या आपको ये रेक्टेंगल दिख रहा है, बताओ। क्या अगर मैं इस ट्रायंगल के एरिया को निकाल के इस रेक्टेंगल के एरिया में जोड़ दूं तो क्या पूरे नीचे का एरिया नहीं आ जाएगा, इसका सारा एरिया अपने को नहीं मिल जाएगा? अपने को टारगेट क्या है, अपने को यही तो निकालना है इस एरिया का। तो इस एरिया को निकालने के अपने ने क्या किया, हम लोगों ने इस ट्रायंगल के एरिया को अलग निकाला, ठीक है, और इस नीचे ये आपका जो रेक्टेंगल है इसके एरिया को अलग निकाला और दोनों को प्लस कर दिया। इसी कॉन्सेप्ट को हम यहां पर यूज करने वाले हैं, समझना, ठीक है। इसको थोड़ा सा साइड कर देते हैं, ये हमने सारा हटा दिया, इसको थोड़ा सा साइड करते हैं जिससे आप आराम से समझ पाओ। यहां रख दे दिया इसको, ठीक है। चलिए ये चीज एक बार जल्दी से मार्क कर लेते हैं दोबारा, ये बार बार हट रही है। You we time. तो अपने को क्या करना है, एक तो हम इस ट्रायंगल को ले रहे हैं सर, ठीक है, और दूसरा हम क्या कर रहे हैं, दूसरा सर हम इस रेक्टेंगल को ले रहे हैं। ट्रायंगल का एरिया कितना होता है बताओ, ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, half into base into height. तो आपको एरिया निकालना है तो यहाँ पे आप कीजिए, आप कह लीजिए सर हम यहाँ पर क्या निकाल रहे हैं, डिस्टेंस निकालने की बात कर रहे हैं। और डिस्टेंस कैसे निकलता है, एरिया अंडर द ग्राफ. तो डिस्टेंस आपके किसके इक्वल हो गया, हम क्या ले रहे हैं, हम यहाँ पे दो एरिया की बात कर रहे हैं, किस किस की सर, एक तो हम ट्रायंगल ले रहे हैं, ठीक है, ट्रायंगल का एरिया ले रहे हैं। ट्रायंगल कौन सा आपका, यहाँ पे A D B, A B D ले लीजिए ना आप, ए बी डी लिख लीजिए। ट्रायंगल ले लिया सर हमने ए बी डी प्लस, और किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे बेटा, हम एक रेक्टेंगल ले रहे हैं जिसको हम क्या बोल रहे हैं, ओ ए डी सी, रेक्टेंगल ले रहे हैं ओ ए डी सी। समझ में आ गया? ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, मुझे ट्रायंगल का एरिया बताइए पहले। चलिए आप इसको बताइए, इसका ट्रायंगल का एरिया क्या होता है? सर ट्रायंगल का एरिया होता है half into base into height, हाँ कि ना? ठीक है, तो इसका एरिया लिखेंगे हाफ, बेस क्या है यहाँ पे, बेस क्या है जरा, ये है कि नहीं बेस, ए डी, हाफ क्या है, हाफ बेस डी है ना, डी लिखते हैं ए डी बेस, और हाइट क्या है यहां बी डी, तो हाइट क्या आ गई यहां पर बी डी। बताओ इसमें कोई डाउट किसी को नहीं? सिंपल है काफी, ठीक है। प्लस अपने को क्या करना है, रेक्टेंगल का निकालना है। रेक्टेंगल का एरिया कैसे निकलता है, अगर आपको याद हो तो रेक्टेंगल का एरिया आप कैसे निकालते हैं, यहाँ पे जो मैं मार्क कर रहा हूं, एक साइड ये वाली, ठीक है, लेंथ, और एक ये वाली ब्रेथ, ठीक है। तो ऐसे तो निकलता है लेंथ और ब्रेथ। लेंथ यहाँ पे क्या है, अगर आप लेंथ किसको बोल सकते हैं, लेंथ आप एडी को बोल सकते हैं यहाँ पर। तो लेंथ आपने किसको ले ली, इसकी एडी को ले ली, ठीक है। तो यहाँ पे लेंथ इंटू ब्रेथ होती है, लेंथ क्या हो गई आपकी ए डी हो गई, और ब्रेथ आप किसको ले लीजिए, इसको ले लीजिए, ये डी सी को, ये क्या हो गया आपका डी सी। बताओ इसमें कोई डाउट किसी को? इसमें देख के बताओ, कुछ नहीं करा, क्या किया मैंने, कुछ नहीं करा यहां पर, मैंने यहां पे बस एरिया लिया है, हाफ बेस इंटू हाइट, ठीक है, हाफ एडी इंटू बीडी, ठीक है। चलिए, और अगर नीचे वाले की बात करें तो नीचे वाले में अपने ने क्या लेना था, अपने को रेक्टेंगल था, एक अपना इसका एरिया था और एक अपना इसका एरिया था नीचे वाले का। तो नीचे वाले का एरिया हमने कैसे निकाला, लेंथ इंटू ब्रेथ को करके निकाला। तो लेंथ आपने किसको मान ली, एडी को मान लिया, ठीक है, और ब्रेथ आपने किसको मान लिया, डीसी को मान लिया। बहुत सिंपल है, इससे ज्यादा सिंपल चीज नहीं हो सकती, ठीक है। अब हम चलते हैं अपना वापस इस चीज की तरफ। इस चीज को थोड़ा पहले लिख लेते हैं, एडी और बी, एडी और डीसी को, ठीक है। एडी किसके इक्वल है, जरा आप यहाँ पे देखिएगा जरा ध्यान से, अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पर आप देखें, जिसमें मैं एक एक पॉइंट बोल रहा हूँ, एक एक पॉइंट को देखते चलिएगा, ठीक है। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहा हूं, मैं एडी की बात कर रहा हूं। एडी क्या है, आपने लेंथ कंसिडर करी, एडी किसके इक्वल है, इस ओसी के बराबर है कि नहीं, और ओसी किसके बराबर है, हाँ कि ना। अरे सामने लाइंस नहीं है, लेंथ लेंथ बराबर नहीं होती रेक्टेंगल में। अरे कैसे बात कर रहे हो यार, देखा नहीं है क्या रेक्टेंगल, आज पहली बार देख रहे हो। ये लेंथ, ये लेंथ बराबर होती है, ये ब्रेथ और ये ब्रेथ होती है, तभी तो इसको लिखते हैं लेंथ टू ब्रेथ, ठीक है। चलिए, तो ये किसके इक्वल आया आपका, यहां पर आप देखिएगा तो एडी बराबर किसका हुआ, ओसी के हुआ। तो एडी की जगह हमने यहां क्या लिख दिया, ओसी लिख दिया, ठीक है। और ओसी को हमने चेंज करके यहां क्या लिख दिया, टाइम लिख दिया।
इसमें कोई डाउट किसी को नहीं। चलिए एडी की अपनी बात खत्म हो गई, अब बात किसकी रह गई, डीसी की रह गई। देखिएगा अब अपने को क्या निकालना है, डीसी की बात करनी है। ये अपना डीसी है। अब ये डीसी आप देखना ये किसके इक्वल है, ये क्या है डीसी, ये किसके इक्वल है, ये डीसी यहां पर किसके इक्वल आ रहा है आपका, ए ओ के आ रहा है कि नहीं आ रहा। जो मैं मार्क कर रहा हूं सिर्फ वही देखना। ये मैंने आपका करा डीसी, ठीक है, अपने को यही तो लिखना है डीसी। ये डीसी किसके इक्वल आ रहा है, ये क्या आपके इस वाले पोर्शन के इक्वल आ रहा है कि नहीं आ रहा, और ये वाला पोर्शन एक्चुअल में है क्या, ठीक है। तो डीसी को हम क्या लिख सकते हैं, डीसी को हम लिख सकते हैं यहां पर एओ, और एओ किसका इक्वल है आपके यू के इक्वल है। तो इसको थोड़ा सा ऐसे लिख लीजिए, you into में टी। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो जो एडी वाली चीज थी, एडी वाली चीज को आपने क्या बोल दिया, टाइम बोल दिया है, और जो डीसी वाली चीज थी उसको क्या बोल दिया आपने, यू बोल दिया। तो ये क्या आ गया आपका, यूटी आ गया। और यहां क्या चल रहा है, डिस्टेंस अपना एस में चल ही रहा है। क्लियर इतनी बात। चलिए अब अपने को क्या करना है, इस ट्रायंगल की बात करनी है। प्लस हाफ एडी, एडी क्या है, वापस चलो एडी पे, एडी कहां था, एडी कहां है, एडी को देखो, एडी क्या है, ये रहा एडी। यहां पे हम दो एरिया निकाल रहे हैं, एक ये वाला और एक नीचे वाला। अब हमने को एडी की बात करनी है। अभी हमने देखा एडी किसके बराबर था, ओसी के, और ओसी किसके बराबर है बताओ, ओसी किसके बराबर है, टाइम के। तो एडी बराबर हुआ ओसी के, और ओसी किसके बराबर, टाइम के। तो एडी की जगह अपने ने क्या लिख दिया, टाइम लिख दिया। अब अपने को निकालना है डीसी। अब अपने को क्या निकालना है, डीसी निकालना है। तो इस चीज को सारे को हटा देते हैं यहां से, ठीक है। यहाँ पे अगर अपने को सिर्फ फ्रेश फ्रेश लिखें तो ये क्या था अपना टाइम था, ये क्या था अपना यू था, और ये क्या था अपना वी था। और यहाँ पे हम इस वाले ट्रायंगल का और नीचे वाले रेक्टेंगल के एरिया को निकाल रहे हैं। हमने एडी लिख लिया, एडी अपने किसके इक्वल था, ओसी का। अगर आप लिखना चाहें तो यहाँ पर कहीं लिख सकते हैं, यहाँ मैं लिख देता हूँ एडी इक्वल्स टू ओसी, और ओसी किसके इक्वल है आपका, टाइम के, ठीक है। डीसी, डीसी हमारा बराबर है किसके, एओ के, और एओ किसके बराबर है, यू के, ठीक है। डीसी है ना, हाँ डीसी है। अब अपने को क्या निकालना है, length into breadth into height. अब बीडी निकालना है, यहाँ पे अपने एडी लिख दिया, अब अपने को क्या निकालना है, बीडी निकालना है। बीडी कैसे निकाले, इसकी थोड़ी सी आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। यहाँ पर ये पूरा क्या है आपका, ये पूरा क्या है आपका वी, और ये क्या है आपका बेटा, u है। अब आपको निकालना क्या है, अब आपको ये चीज निकालनी है, ये चीज निकालनी है जो मैंने मार्क कर रहा हूं ब्लू से, आपको ये चीज निकालनी है जिसको मैं डार्क ब्लू से मार्क कर रहा हूं, ये वाली चीज निकालनी है। अब इसको पूरे को बीडी को कैसे निकालोगे? अब इस बीडी को क्या निकालना बड़ा डिफिकल्ट टास्क है, क्योंकि अपने को ये पता है, अपने को ये पूरी पता है और ये पता है। अगर आप इस पूरे में से, अगर आप इस पूरे में से इस छोटे वाले पोर्शन को हटा दो तो क्या आपको ये नहीं मिल जाएगा? क्या बोला मैंने, दोबारा मेरी बात को ध्यान से सुनना। अगर आपको ये बीडी निकालना है, अगर आपको ये बीडी निकालना है तो ये कैसे निकलेगा? अगर आप इस पूरे में से, पूरे बीसी में से, अगर इस पूरे, यहां लिख लेते हैं, अगर इस पूरे बीसी में से अगर आपने ये डीसी वाला पार्ट हटा दिया तो क्या आपको बीडी नहीं मिल जाएगा? बताओ। बीडी को अपने को निकालना है, इस पूरे बीसी में से अगर मैंने ये डीसी निकाल दिया तो क्या अपने को बीडी नहीं मिल गया? हाँ जी सर मिल गया। तो हमने इसकी जगह क्या लिख दिया, बीसी माइनस डीसी। बताओ क्लियर हुई कि नहीं यहां तक चीजें? बताओ, एक एक स्टेप समझा के चला हूं। पहले हमने क्या करा है, डिस्टेंस निकालना था, ट्रायंगल का एरिया लिया अपने ने, ठीक है, और किसका एरिया लिया बेटा, रेक्टेंगल का एरिया लिया। ट्रायंगल का एरिया होता है half into base into height, और रेक्टेंगल का एरिया होता है आपका लेंथ इंटू ब्रेथ, और सारी चीजों को हमने यहां पर ऐसे लिख लिया। अब तो बहुत ही सिंपल है, बीसी किसके इक्वल है, ध्यान से अगर आप देखें ये बीसी किसके इक्वल है, ये पूरा किसके इक्वल है, इस वाली चीज के, और ये वाली चीज किसके इक्वल है, वी के। तो ये क्या हो गया, half into T V minus, अब क्या निकालना है, डीसी निकालना है। क्या निकालना है, डीसी निकालना है। देखो डीसी निकालना है, डीसी किसके इक्वल है, अभी तो लिखा था डीसी किसके इक्वल है, एओ, इस वाली चीज के, और एओ किसके इक्वल है, यू के। तो ये क्या हो गया, वी माइनस यू, और आगे वाली चीज तो चल रही है। बताओ क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, बताओ क्लियर हुआ कि नहीं, वी माइनस यू क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, यहां तक हुआ कि नहीं हुआ बताओ, हो गया क्लियर हुआ आपको ये वाली चीज? चलो ठीक है। अब अगर आपने मेरे से फर्स्ट इक्वेशन पढ़ी है तो फर्स्ट इक्वेशन आपको याद होगी, क्या थी first equation, v equals to u plus A T. यहां से अगर आप ए टी की वैल्यू निकालेंगे तो इस चीज को इधर आना पड़ेगा, तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं, v, v minus u equals to A T लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? तो बाय यूजिंग फर्स्ट इक्वेशन हम इस ए टी, इस v minus you को किससे बदल सकते हैं, ए टी से बदल सकते हैं। तो क्या हो गया, s equals to U T plus half T, और इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया, ए टी लिख दिया। तो आपकी s क्या आ गया, U T plus half A T square.
समझ में आया कि नहीं आया? वेरी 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 इंपॉर्टेंट है आपकी ये, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपसे एग्जाम के अंदर ये पूछी जाएगी। एक बार आप क्या करो, खुद से ग्राफ बनाओ, खुद से चीज़ों को सोचने की कोशिश करो। बस आपको क्या बात याद रखना है कि सेकंड इक्वेशन को हमने डिस्टेंस निकालने के लिए हमने क्या करा, एरिया अंडर द ग्राफ को दो चीज़ों में बांटा, एक ट्रायंगल में और एक रेक्टेंगल में। तो दोनों का अलग-अलग एरिया निकाला, half into base into height और लेंथ इंटू ब्रेथ, और ऐसे करके आपने पूरा सॉल्व कर दिया। क्लियर हुई कि नहीं हुई, नहीं बताओ, हो गई। तो चलिए इसको जरा आगे देखते हैं। तो आपको यही चीज यहाँ पे लिखी हुई है, इसको थोड़ा सा मैं यहाँ कर देता हूँ जिससे आप आराम से देख पाएं। चलिए, तो आपको जो एरिया दिया हुआ था यहाँ पर आप देख लीजिएगा, यहाँ पे आपको जो दिया हुआ था आपने क्या है, रेक्टेंगल लिया, ठीक है, और साथ में क्या लिया, ट्रायंगल लिया। रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक है, half into base into height, ठीक है। आपने लेंथ इंटू ब्रेथ किया तो ये क्या आया था आपका, यूटी आया था। आपने एडी की जगह क्या था आपका, टाइम था, तो आपने यहां पर क्या लिख दिया, टाइम लिख दिया। बीडी को, बीडी को निकालने के लिए हमने क्या किया था, अगर आपको याद हो पीछे, तो बीडी को निकालने के लिए हमने क्या किया था, v माइनस यू किया था, BC माइनस डीसी किया था। अभी इसी चीज को आपने ऐसे लिख दिया। आपने First Equation को यूज करा, यहाँ पे First Equation क्या थी, v equals to u plus A T और A T equals to v minus u। तो v माइनस यू की जगह आपने ए टी लिख दिया, यहाँ ये लिख दिया और ये आपकी पूरी इक्वेशन आ गई और उसको सॉल्व किया तो ये इक्वेशन निकल के आ गई, U T S equals to U T plus half A T square. और it is the one of the most important derivation in terms of motion, आपसे पूछी ही जाती है ये। क्लियर? चलिए आगे वाली पे चलते हैं। Third Equation, मैंने आपको बोला ना इसी ग्राफ का हम पीछा नहीं छोड़ने वाले, इसी ग्राफ को हम आराम से हर जगह यूज करेंगे। अब आपको तो चीजें बोलनी क्लियर हो रही होंगी, अब यहाँ पे तो आपको चीजें सारी क्लियर हो रही होंगी। कैसे कैसे, ये वाली चीज क्या थी, बोलो बोलो, ये क्या चीज थी सर? इसको थोड़ा सा साइड में बनाते हैं, थोड़ा सा साइड में बनाते हैं, इसको थोड़ा सा साइड ले जाते हैं जिससे हम आराम से यहाँ पे डेरिवेशन कर पाए। ठीक है, चलिए एक सेकेंड, चलिए दिख रहा होगा अब आपको ना। चलो अब आप आराम से चीजें बोल सकते हैं। ये चीज क्या थी अपनी, अभी आपने कहा u, ठीक है, ये चीज क्या थी पूरी v, ये क्या था यू। बोलते चलो, बोलते चलो सारी चीजें। ये चीज क्या थी, वी। जितना ज्यादा आप बोलेंगे उतना ज्यादा आपको यहीं पे याद हो जाएगा। अगर मैं बोलूं कि यहां पे, और ये नीचे वाली चीज क्या बोली आपने, ये वाली चीज क्या थी, टी, ठीक है। पिछले वाले में आपने क्या किया, हम लोगों ने यहाँ पे एरिया अंडर द ग्राफ निकाला था। अब अपने को, हमने उस वहां पे क्या किया था, एरिया अंडर द ग्राफ को दो चीजों में तोड़ दिया था, रेक्टेंगल और ट्रायंगल में हमने करके निकाल लिया था। अब अपने को क्या करना है, अब अपने को इसी के अंडर का ग्राफ निकालना है। बट इस बार क्या कर रहे हैं हम, इस बार इसको पूरा कंसिडर कर रहे हैं, पूरा कंसिडर कर रहे हैं। तो ये देखने में कैसा लग रहा है, ये देखने में बेटा आपको एक ट्रेपीजियम जैसा दिख रहा होगा, समझना। ट्रेपीजियम तो आपने कहा सर हमने तो ऐसा कुछ ट्रेपीजियम आज तक पढ़ा है, ठीक है। ट्रेपीजियम का एरिया क्या होता है, अगर आपको याद हो तो ट्रेपीजियम का एरिया क्या होता है, ये आपकी एक और दो पैरेलल साइड्स होती हैं, तो half sum of parallel sides, और यहां पे बेटा आप हाइट ड्रॉ करते हैं, इसको आप हाइट लेते हैं, इनटू में हाइट, ऐसे आप कुछ लेते हैं। अब आप चीजों को समझिएगा, इसको आपने देख लिया होगा तो आप चीजों को यहां समझना कि इस चीज को मैं ट्रेपीजियम कैसे बोल रहा हूं। इस चीज को उठाकर मैंने ऐसे रख दिया है, तो जरा देखिएगा एक सेकेंड, इस चीज को मैंने ऐसे लिया और इसको उठा के मैंने ऐसे रख दिया है, ठीक है। तो आपका अगर मैंने इसको ऐसे रखा है तो आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, ऐसा कुछ बन जाएगा, ठीक है। चलिए, ये आपकी साइड क्या हो गई, ए ओ, ठीक है, ये आपकी क्या हो गई, सी बी, ठीक है, और आपका ये आ गया, दोनों पैरेलल साइड्स आ गई और इनके बीच की हाइट आपकी टी आ जाएगी, ठीक है। चलिए, ये आपने क्या करा है, इसको ऐसे उठाया यहाँ से और इसको उठाकर ऐसे रोटेट कर दिया है। तो यहाँ पे आपने इसको रोटेट कर दिया है, तो आपकी दो पैरेलल साइड्स अगर आप यहाँ पर देखें तो दो पैरेलल साइड्स आपको कौन कौन सी दिख रही हैं, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो एक पैरेलल साइड आपको ये, ठीक है, और दूसरी पैरेलल साइड आपको ये दिख रही है। तो दो आपकी ये पैरेलल साइड्स हो गई, यानी ए ओ और आपकी बी सी, ए ओ और आपकी बी सी, ये आपकी क्या हो गई बेटा, दो पैरेलल साइड्स हो गई, ठीक है। और इन पैरेलल साइड्स के बीच में जो हाइट है ये क्या है आपकी, ए डी वाली हाइट है। तो यहां से आप हाइट ले सकते हैं। तो ये वाली जो आपकी हाइट आएगी, यहाँ पे जो ऐसी हाइट होगी, इस वाली चीज को क्या बोल देंगे आप, हाइट बोल देंगे। ऐसा आपका ट्रेपीजियम लिख रहा है। तो अगर आप यहाँ पे एरिया लिखना चाहें सम का, यहाँ पे आप एरिया अंडर द ग्राफ पूरा देखें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर आप ध्यान से बोलें तो दो पैरेलल साइड्स आपको यहाँ पे कौन कौन सी दिखाई दी है, हाफ Sum of parallel sides A O और B C, A O plus B C, और इनके बीच में हाइट क्या है, हाइट ए डी भी बोल सकते हो या फिर ओ सी भी बोल सकते हो। तो अगर आप ए डी बोलेंगे, ए डी किसके बराबर है, ओ सी के, तो आप यहाँ पे ए डी लिख लीजिए, ठीक है। तो कैसे लिखा आपने, अगर आप यहाँ पर जरा ध्यान से देखें, इसको मैं थोड़ा सा रब कर देता हूँ, दोबारा दिखा देता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाए चीजें। ये आपका पूरा क्या था, वी था। तो ट्रेपीजियम आपने कैसे कंसिडर किया, मैंने आपको ट्रेपीजियम बता दिया। तो ट्रेपीजियम का एरिया क्या होता है, half sum of parallel sides into में हाइट, और ये क्या है आपका डिस्टेंस के बराबर है क्योंकि हम एरिया निकाल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। दो पैरेलल साइड्स कौन कौन सी है बताइए, दो पैरेलल साइड्स आपकी कौन कौन सी है, ए ओ और बी सी। तो ये क्या हो गया आपका A O plus B C. और हाइट क्या है यहाँ पे, हाइट देखेंगे तो ये आपकी हाइट है, ये आपकी इनके बीच की हाइट है। तो ए डी को आप इसको यहाँ पे हाइट बोल सकते हैं। बताओ क्लियर है कि नहीं वाली चीज, पक्का? चलिए अब ए ओ किसके इक्वल है, जरा आप ध्यान से देखें तो ए ओ किसके इक्वल आ रही है यहां पर, यू के। तो आपने यहां पे क्या लिख लिया, हाफ यू. और आपकी बी सी किसके इक्वल आ रही है, यहां देखिए जरा बी सी, ये पूरी बी सी आपके किसके इक्वल आ रही है, बी के। और ए डी किसके इक्वल है, ए डी सर हमारे इसी ओ सी के इक्वल है, और ओ सी किसके इक्वल है, टाइम के। तो यहां से आपने क्या करा, एस की आपकी एक ये इक्वेशन आ गई। बताओ इसमें कोई डाउट? अब किसी ने बोला सर Third Equation तो आई नहीं। देखो बेटा अभी Third Equation बस आपकी आ जाएगी। यहां से आप क्या करो, यहां से टाइम की वैल्यू निकालो। टाइम की वैल्यू निकालोगे क्या हो जाएगा, टू इधर चले जाएगा या अपॉन में चले जाएगा, तो two S upon U plus V. आई की नहीं आई बताओ, यहां तक बताओ, यहां तक कोई डाउट? क्या किया, half of sum of parallel sides into में हाइट। ये क्या था पूरा, हमने ट्रेपीजियम का एरिया लिया। हमने क्या लिया, हमने यहाँ पे अगर हमें डिस्टेंस निकालना है तो distance equals to area of trapezium, हमने ट्रेपीजियम के एरिया को ले लिया और इसे हमने ऐसे निकाला। तो यहाँ से आपकी टाइम की वैल्यू आई, और टाइम की वैल्यू यहाँ से अगर आप देखें तो टाइम की वैल्यू अपनी क्या आई, two S equals to U plus V. इसको ध्यान रखना, ठीक है। इसको मैं रब कर रहा हूँ यहाँ से, इसको यहाँ पे रब कर दिया मैंने, ठीक है। टाइम की चीज़ को याद रखना जो आपकी टाइम की चीज़ आई थी ना, ठीक है। तो क्या आया था हमारा, time equals to two S upon में यू प्लस वी आया था, ठीक है। अब आपको First Equation ही यूज करनी है। याद है First Equation क्या थी, v equals to U plus A T. यहां से टाइम की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, ए टी लिख लीजिए, v माइनस यू लिख लीजिए, और यहां से आप टाइम की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा, v minus U upon A.
हाँ कि ना? तो यहां से भी आपका टाइम आ रहा है और यहां से भी टाइम आ रहा है, तो इसको मान लीजिए इक्वेशन वन, इसको मान लीजिए इक्वेशन टू, और क्या कीजिए, दोनों इक्वेशन को इक्वेट कर दीजिए। तो दोनों इक्वेशन को आप इक्वेट करेंगे तो आपका कैसे निकल के आएगा, यहां पे देखिए क्या आएगा आपका, two S upon U plus V equals to V minus U upon A. ये आएगा कि नहीं आएगा बताओ, ठीक है। इस चीज को मैं रब कर रहा हूं, यहां से आप देख लेंगे ना, इसको मैं रब कर रहा हूं, इसको मैं रब कर दिया, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को हमने यूज करा, तो यूज करके आपकी क्या आ गई, two S upon V plus U equals to V minus U upon A. ये आपकी इक्वेशन आ गई। अब किसी ने बोला सर आपने u plus we लिखा था, यहाँ यहाँ v plus you लिख दिया, अरे सेम ही तो बात है, a plus B लिखो या b plus ए लिखो, एक ही बात है, ठीक है। चलो अब क्या करो, यहां पर क्रॉस मल्टीप्लाई करो। तो क्रॉस मल्टीप्लाई जब आप करेंगे तो यहां पर क्या आ गया आपका टू ए एस, और इधर क्या बच गया v plus you और v minus you. कुछ दिख रहा है आपको यहां? याद है एक, एक प्रॉपर्टी हम लोगों ने पढ़ी है, कौन सी property, a plus B A minus B किसके इक्वल होता है, A square minus B square. तो यहां पे अगर आप देखें तो a plus B और a minus B है, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, v square minus U square, और ये क्या आ गया टू ए एस। तो आपकी थर्ड इक्वेशन भी प्रूफ हो गई। तीनों इक्वेशन में से आपसे एक इक्वेशन जरूर एग्जाम में पूछी जाएगी और I hope ये तीनों आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। तो अगर मैं तीनों को आपको अगर एक कंक्लूजन बताऊं, यहां पर थोड़ा सा याद करने की आपको ट्रिक बता दूं, थोड़ी सी ट्रिक सुन लो, थोड़ी सी ट्रिक करने की बता दूं। अगर एग्जाम में कभी कंफ्यूज हो रहे हो तो ट्रिक बहुत ईजी है। क्या ट्रिक है? फर्स्ट इक्वेशन हमने कैसे निकाली, v equals to U plus A T, हमने कैसे निकाली, यहां पर सर हमने एक्सेलरेशन को यूज किया था, ठीक है। एक्सेलरेशन का formula change in velocity upon change in time को यूज किया था, ठीक है। दूसरी इक्वेशन कैसे निकाली, s equals to U T plus half A T square. ये हमने कैसे निकाली सर, यहां पे हमने रेक्टेंगल, ट्रायंगल और रेक्टेंगल के एरिया को प्लस किया था, ठीक है। और तीसरी हमने कैसे निकाली सर, इसमें हमने ट्रेपीजियम के एरिया को प्लस किया था। इन दोनों के केस में हमने किसकी बात की थी, एरिया अंडर द ग्राफ हमने क्यों लिया, क्योंकि हम यहां किसकी बात कर रहे थे बेटा, डिस्टेंस की बात कर रहे थे, और ऊपर हमने किसकी बात की थी, एक्सेलरेशन की। और Velocity Time Graph से आपकी एक्सेलरेशन और डिस्टेंस दोनों आपके निकाले जा सकते हैं। I hope ये चीज आपको क्लियर हुई होगी। इसको आप अगर चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। चलिए थर्ड इक्वेशन को आप सोल्यूशन देखेंगे तो यही आपके सामने यहां पर सोल्यूशन कर रखा है, ठीक है। थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, चलो इधर आ जाओ, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे एरिया अंडर द ग्राफ, हमने एरिया अंडर द ग्राफ क्या था, ट्रेपीजियम के लिए half of sum into side, half of sum of parallel side into में हाइट, हाइट आपका टी था, इसको आपने ऐसे सॉल्व किया, यहां से आपके टाइम की वैल्यू ये निकल के आई, यहां से क्या आई थी t equals to U S upon U plus V, और यहां से आपकी क्या निकल के आई थी आपकी टाइम की value v minus U upon A. इन दोनों को आपने इक्वेट किया, इक्वेट करने के बाद सॉल्व किया और सॉल्व करने के बाद आपकी ये वैल्यू आ गई। तीनों इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, अगेन मैं रिपीट कर रहा हूं, आप यहां तक इसको करके रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। चलो अब बात करते हैं Circular Motion की। बहुत अच्छा टॉपिक है आपका। आपने बचपन में कभी वो किया है क्या? वो एक बचपन में करते थे ना, क्या करते थे, एक धागे के ऊपर आप पत्थर बांधते थे और इसको ऐसे ऐसे घुमाते थे, तो वो क्या बनाता था, एक कंप्लीट सर्कल बनाता था। अगर आपको याद हो तो एक कंप्लीट सर्कल बनता था। तो सर्कल बनने का क्या था, वो आपका एक सर्कल कैसे बनता था, क्योंकि आप उसको घुमा रहे हैं। ऐसा कोई भी मोशन जो आपका सर्कल में हो रहा हो उसको क्या बोलते हैं, Circular Motion बोलते हैं। और कोई एग्जाम्पल, अर्थ की मोशन, अर्थ कैसे घूमती है, ऐसे सर्कल में घूमती है, ठीक है। तो ऐसा कोई भी मोशन जो सर्कल आपका कंप्लीट बना रहा हो उसको क्या बोलते हैं बेटा, हम Circular Motion बोलते हैं। तो यहां पे आप देख सकते हैं Circular Motion क्या होता है कि सर जहां पे आपकी कोई भी ऑब्जेक्ट, जहां पे सर आपका कोई भी ऑब्जेक्ट क्या बना रहा हो, एक सर्कुलर पाथ बना रहा हो, सर्कुलर अपना पाथ बना रहा हो, उसको क्या बोलते हैं हम, Circular Motion बोलते हैं। इसको भी दो पार्ट में अपने अपन लोगों ने क्लासिफाई कर लिया, कौन कौन से में, एक यूनिफॉर्म सर्कुलर एक्सेलरेशन और एक non uniform circular acceleration. Uniform circular acceleration क्या होती है, जहां पे बेटा आपका जो मोशन होता है ना वो आपका एक सर्कुलर पाथ में घूम रहा हो विद कांस्टेंट स्पीड। क्या मतलब है सर इसका, लीजिए मैंने पेन लिया और मान लीजिए एक धागा है मेरे पास, इमेजिन कीजिए धागा है और धागे के ऊपर मैंने एक, एक आपकी यहाँ पर बॉल या कुछ मान लिया, तो मैं क्या कर रहा हूँ उसको ऐसे घुमाए जा रहा हूँ, ठीक है। तो वो आपका एक कंप्लीट सर्कल भी बना रहा है और जो ये सर्कल बना रहा है ये सर्कल के साथ साथ आपके एक कांस्टेंट स्पीड में है, इसकी स्पीड ना इंक्रीज हो रही है ना डिक्रीज हो रही है। तो जब अगर मैं ऐसी कुछ चीज की बात करूं तो उसको हम क्या बोलते हैं, यूनिफॉर्म Circular Motion, या फिर आप यूनिफॉर्म Circular Motion बोलते हैं। और इसकी डेफिनेशन पढ़ सकते हैं, uniform circular motion in which an object moves on a circular path with constant speed.
फॉर एग्जाम्पल वॉच हो गया, मून हो गया, ठीक है, और वो वाला भी आपको मैंने एग्जाम्पल बता दिया। नॉन सर्कुलर पाथ क्या हो गया कि भैया जहां पे आपका ऑब्जेक्ट मूव कर तो रहा हो बट उसकी स्पीड आपकी वेरी हो रही हो, कभी स्पीड आपकी इंक्रीज हो रही हो, कभी आपकी स्पीड डिक्रीज हो रही हो, इसको क्या बोलते हैं हम? Circular Motion के अंदर नॉन Circular Motion आ जाता है। क्लियर हुई कि नहीं हुई वाली बात चीज बताओ, पक्का? चलो इसके अंदर आपको कुछ और बातें भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे बातें बताता हूँ, इसको थोड़ा साइड में कर देते हैं अपन लोग। चलो ये चीज आ गई साइड में, देखो ठीक है, अगर आपने यहां पर Circular Motion कर रहे हैं तो Circular Motion मतलब क्या बनाना, एक कंप्लीट सर्कल बनाना, ऐसे तो होगा। ऑब्जेक्ट आपने यहां से शुरू करा, यहां से ऐसे मूव करता रहा और क्या हो गया, एक कंप्लीट उसने ऐसे सर्कल बना लिया। तो उसने कौन सा एरिया कवर किया? अगर मैं आपसे पूछूं तो उसने कौन सा एरिया कवर किया? उसने ये वाला एरिया कवर किया कि नहीं करा? इस सर्कल के बाहर वाला एरिया, सर्कल के सर जो ये बाहर में एरिया था उसने ये वाला एरिया कवर किया। इस सर्कल का अगर कोई कोई चीज अगर बाहर का एक पूरा सर्कल का एरिया कवर करती है, वो सर्कल की क्या कहलाती है? बोलो बोलो क्या कहलाती है? सरकमफेरेंस कहलाती है। पढ़ी है ना? तो सरकमफेरेंस इस सर्कल की कितनी आती है आपके? अगर मैं पूछूं कोई ऑब्जेक्ट था उसने यहां से शुरू करा और वापस घूम के आपका यहीं आ गया, तो उसने कंप्लीट सर्कल करा, तो सर्कल में उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया? 2 पाई आर. और मैंने कहा भैया वो उसकी स्पीड निकाल के दो, तो कैसे निकालोगे कि सर स्पीड Circular Motion के अंदर अगर स्पीड निकालनी है तो उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया और कितने टाइम में किया। तो Circular Motion में सर्कुलर स्पीड निकालने का फॉर्मूला क्या आ गया, 2 पाई आर अपॉन टी। अब आपको यहां पे मैं कुछ क्वेश्चन, अगर आपको एक क्वेश्चन कराऊं, यहां पर एक क्वेश्चन अगर आप देखिए तो आपको ऐसा क्वेश्चन कई बार एग्जाम में मिल जाता है कि मान लीजिए एक एक ऑब्जेक्ट है या फिर एक बंदा है, वो आपका एक Circular Motion में घूमा, ठीक है, उसने एक Circular Motion में घूमा with the radius of 10 metre, ठीक है, और in 5 second find out the speed. बच्चे कंफ्यूज, यार ये कौन सा क्वेश्चन आ गया? अरे बड़े सिंपल है, रेडियस दी हुई है आपको 10, रेडियस अगर आपको 10 मीटर दी हुई है तो यहां से सरकमफेरेंस निकालेंगे, यानी डिस्टेंस कितना हो गया 2 पाई आर, निकाल लो बाईस बटे सात इंटू में दस, ठीक है, ये आपका आपका डिस्टेंस आ गया। टाइम ये निकालना है कितना आ गया two into twenty two by seven into में टेन अपॉन फाइव, खत्म बात। कर लेना इसको सॉल्व कर लोगे ना, सॉल्व सॉल्व कर लेना, आंसर जो आ जाएगा आपका मीटर पर सेकंड में आंसर आ जाएगा।
कई बार वो थोड़ा सा और चंट बन जाता है, वो चंट क्या करता है, वो यहाँ पर आपका क्या देता है, डायमीटर दे देता है। मान लो उसने डायमीटर दे दिया 20 मीटर, तो यहाँ से रेडियस निकालना क्या बड़ी बात है, 20 मीटर अपॉन 2 दैट इज 10, तो आपका यहाँ पे क्या आ गया, ये आपका 10 क्या आ गया, रेडियस आ गई। तो जिस तरीके से भी वो क्वेश्चन दे आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Circular Motion के मैंने आपको एग्जांपल दे रखे हैं कि आपका ऐसे ऐसे घूम रहा है वहां पर, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी इस केस में कैसी होती है, टेंजेंशियल होती है। बस आप ये बात याद रखिएगा कि अगर हमें यहाँ पर किसी भी सर्कल के अंदर, अगर आपने थोड़ा सा सर्कल वर्कल चैप्टर पढ़ा हुआ अच्छे से, तो अगर किसी सर्कल के अंदर अगर आपको डायरेक्शन निकालनी हो तो वहां पर आप क्या करते हैं, टेंजेंट ड्रॉ करते हैं। आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा टेंजेंट। टेंजेंट क्या होती है, किसी भी सर्कल को एक स्ट्रेट लाइन के अंदर जो कट करके जाती है, ऐसे छूके हुए जाती है, उसको टेंजेंट बोलते हैं। तो अगर Circular Motion में अगर किसी ने कहा सर डायरेक्शन निकालनी है, तो डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, टेंजेंशियल, टेंजेंट ड्रॉ करके निकालते हैं। और यही चीज को आप यहां पर देख सकते हैं, ठीक है। और फिर ये वाली चीज मैंने अभी आपको समझाई, ये वाली चीज मैंने अभी आपको यहां पर बताई, ठीक है। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, चलो ठीक है, ये आ गया। चलो तो क्या था, when an object is in circular motion तो direction of its velocity keep changing. Velocity की आपकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है ऐसे ऐसे। अगर आपको वहां पर निकालना हो Circular Motion में स्पीड निकालनी हो किसी की, तो कैसे निकालेंगे, स्पीड इक्वल्स टू, मैंने अभी आपको बताया, speed equals to distance upon time, ठीक है। और डिस्टेंस क्या आता है, two pi r upon T, ठीक है। तो यहां से आप इसको निकाल सकते हैं। तो यहां पे आपका Motion वाला चैप्टर पूरा कंप्लीट होता है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आपके वहां पे कमेंट सॉल्व कर दूंगा। So thank you so much for watching this video. If you are new to this channel, please give us a thumbs up and don't forget to subscribe our RS Aggarwal official YouTube channel. Till then, take care. Bye bye.